उदैपूर में नए साल का स्वागत बड़ी धूमधाम के साथ होगा नए साल का जश्ट मनाने के लिए हजारों की संख्या में सैलानी उदैपूर पहुँच रहे हैं लेक सिटी उदैपूर परेटोकों से गुलजार रहने वाली सिटी है ऐसे में उदैपूर शहर के सभी परेटन स्थल इन दिनों परेटकों से गुलजार है वहीं उदैपूर की होटल और रिसॉर्ट भी पूरी तरह से फुल है होटल एसोसियेशन के उपाद्यक्ष राजंदर अगरवाल ने बताया कि इस बार भारी तादाद में परेटक आ रहे हैं ऐसे में परेटकों के आने से होटलों में 70-80% की बुकिंग हो चुकी है होटल विवसाय परेटकों का स्वागत करने के लिए आतुर है नव वर्ष पर इस साल परेटक के आने की पूरी उमीठ्थी वह भी पूरी हो रही है साथ ही जनवरी को लेकर भी परेटकों की होटलों में बुकिंग के एंक्वाईरी आ रही है तो वहीं होटलों की booking के साख ही होटल वेवसाय जोरो शोरो से तैयारिया कर रहे हैं इस वर्ष दो वर्षों के कोरोना के पास्चाथ परेटर अपने बूम पर हैं निश्चे ही इस वर्ष देश विदेश से परेटर को काफी अच्छी संक्या है गुजरात, महराष्ट, दिल्ली, मधिपर्देश और बी जो अपरोसी राज्ज है वास से बड़े पेमाने पर परेटर आये हैं और वे दिसम क्रिस्मस चुट्टों से लेकर नवर्ष मनाने तक काफी परेटर हैं बहुत सारी होटल्स में 37-80% से अधिक बुकिंग हो चुकी इनवर्ष पर वो क्रिस्मस पर भी काफी अच्छी बुकिंग रही है और आने वाले आगा में जनवरी महा में भी परेटर को के काफी अच्छी संक्या देखने को मिलेगी वो काफी असरा नहीं है परेटरिन विबाग के द्वरा इसका फाइदा परेटर को मिल रहा है लेकिन आप वापस क्या कहीं किया आप जो नया वर्ष आरा हो टूरिस्ट को लेकर निश्चे ही कोरमा जब था उन दो वर्षों में होटल विबसा ये पर बहुत बूरी तरब परवा पड़ा था होटल विबसा था थप सा गया था वो निश्चे ही क्विचले काफी समय से परेटर विबसा पटरिपो लोटा है और अच्छा चल रहा है वही नए वर्ष को उत्साह के साथ मनाने के लिए परेटकों की भीड उदैपूर में उमण रही है परेटक उदैपूर के सभी परेटन स्थलों पर लुथ उठा रहे हैं वही नए वर्ष को उत्साह के साथ मनाने के लिए तैयार हो गए है नए वर्ष को लेकर उद्यापूर में परेटकों का फुटबॉल बढ़ चुका है बड़ी संख्या में परेटक उद्यापूर पहुंच रहे हैं आपको बता दे कि 2023 के इस जश्न को लेकर और 2022 के इस अंतिम विदाई को लेकर बड़ी संख्या में लोग पहुंचें अलग राज्यों से और अलग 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 वदियसटेश्णों में परेतक है कि कहां से आप की सरह यहां से नेयावर स्लेब्रेट करने वाला है Galuj अट यहां पर कुम यह तो उद्यापूर ओर यहाँ पर बहुत ही अच्छा लग रहा है आ rolling को क्या कहना चाहेंगे उद्यापूर के लिए मैं यह कहना चाहूंगी डाइट आई एम हाविगा लॉट फन अना में इंजॉइंग अन्टी जी दो जार तेस आने वाला कैसे सेलिब्रेट करने वाला है उद्यापूर में हाँ इंजॉइ करेंगे तो अच्छी होगा केको काट करेंगे थोड़ा फन करेंगे असी मंजाग होगी और क्या सब्याग गूमेंगे या विया वेलकिमिंग दिस अन्यू यह विद लॉट जॉइन हापिनेस अन इन दिस अदेपूर आई होग दिस गिवस अ लॉट फन कहां से हैं आप और यहां कैसे सेलिब्रेट करने वाले आ अजी सुबह गये थे और आज दोपहर से उदयपूर घूमना शुरू किया हैं सबसे पहले हम लोग गये थे फते सागर उसके बाद फिर सहेलियों की बारिया है बहुत ही खुबशूरत सहर है बहुत ही मन को अच्छा लगा उदयपूर घूम की अभी और बहुत सारी चीज यहां का द्रश देखेंगे कि बड़ी संख्या में परेटकों का फुटबोल यहां बढ़ता जा रहा है जिस तरह से नया वर्ष है नया वर्ष मनाने को लेकर परेटकों में भी बड़ा उत्सा है और जाहतर लोगों ने इस बार उदयपूर को ही चुना है पहले में यहां क जापूर से और यह सहीले की बाड़ी बहुत अच्छी लगी है आपके जोई फाउंटेन बहुत ही अच्छा है और हम सबने बहुत इंजोए करा हमारे साथ चोटे-चोटे हमारे जोट भाई-वेन भी थे हमने बहुत अच्छी लगी क्या गाइंगे उदयपूर के लिए उ हमने में इंजय वाले रावारे उद्यपूर 7-2-3 और यह बहुत अच्छा लग रहा है बचों के साथ प्रपामिली की साथ है और यह भूत ओमे लाइक लाइक है की जगह शेमारे लाए हम बच्चों के साथ और एस हिएं करने वाले हैं यहां यहीं निया वर्थ नारख़ Her यहीं नई आवर्ष मनाने वाले हैं वाले हैं बड़ी सिंख्या में अध्यापुर के साथ जो जिले हैं अनिय राज और अई विदेश विदेश भी यहां लोग है और इस तरह से जो नया वर्ष मनाने वाले हैं कि बाड़ा इंज़ो करने वाले हैं ओर कुछ लोगे घिंसे हम भाद करेंगे कि कहांसे यहां बढूर वाथ वहां को रखेंगे ड्यूद्र के लिए गया कि बीन पर देचया में लोग और तुरिस्ट का फुटबोल है कहें तो फुटबोल टुरिस्ट का है वह बड़ा बड़ा है और लोगों की जो नया वर्ष मनाने वाले कहते हैं कि उद्यापूर एक लेक सिटी है और कई ऐसी हिस्ट्री है जिसमें उद्यापूर का नाम है और ऐसी ट्रेवल सेंड मेगजिन्स जो सूची है उन्हीं उद्यापूर का नाम है, उसके साथ ही जो लेक सिटी कई जाने वाले सूद्यापूर को कई उपलबदिया मिली है, ऐसे में जो लोगों का उत्सा देखने को मिल रहा है, नये वर्ष को लेकर बड़ा उत्सा है। पलपल राजस्तान के लिए राजश डांगी